नमस्कार, Manu delsaria classes में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे जिला राजसमंद, चितौड़गढ़ और प्रतापगढ़ से महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को। तो अपना पहला जिला है राजसमंद, इससे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उनको हम देखते हैं। तो अपना पहला क्वेश्चन है कि रक्त तलाई कहाँ स्थित है? तो रक्त तलाई स्थित है खमनोर व भांगला के मध्य में। नेक्स्ट है कि गणेश टेकरी जहाँ गणेश जी का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है किस जिले में स्थित है? तो वो राजसमंद में है। और ये गणेश टेकरी है वो श्रीनाथ जी के मंदिर के पास बनास नदी के तट पे स्थित है। नेक्स्ट है कि मेवाड़ की संस्कृति के बीच ब्रज की संस्कृति का टापू कहलाने वाली संस्कृति है तो वह है नाथद्वारा। नेक्स्ट है कि कदली पत्तों की झांकी के लिए पूरे भारत में प्रसिद्ध स्थल है तो वो है नाथद्वारा। नेक्स्ट है कि प्रसिद्ध महाभारत कालीन कुतेश्वर महादेव का मंदिर किस जिले में स्थित है? तो वो राजसमंद में है। यह मंदिर फरारा में स्थित है। यहाँ पांडवों की माता महारानी कुंती ने भगवान शिव की पूजा की थी। नेक्स्ट है कि कुंभलगढ़ अभ्यारण्य को राज्य सरकार के द्वारा अभ्यारण्य का दर्जा दिया गया था। तो उन्नीस सौ इकहत्तर में कुंभलगढ़ जो अभ्यारण्य है उसको राज्य सरकार के द्वारा अभ्यारण्य का दर्जा दिया गया था। यहाँ चार सींगों वाला चौसिंगा हिरण पाया जाता है जिसे स्थानीय भाषा में कहते हैं घंटेल। ज्ञातव्य है कि यह मृग केवल भारत में ही पाया जाता है। कुंभलगढ़ दुर्ग तथा रणकपुर के मंदिर कुंभलगढ़ अभ्यारण्य क्षेत्र में ही आते हैं। तो कुंभलगढ़ दुर्ग और रणकपुर का जो मंदिर है वो कुंभलगढ़ अभ्यारण्य के अंदर अंदर ही है, इसलिए किसके अंतर्गत आते हैं, कौन से क्षेत्र में आते हैं? कुंभलगढ़ अभ्यारण्य क्षेत्र के अंतर्गत ही आते हैं। नेक्स्ट है कि वलीचा स्थान किस जिले में स्थित है? तो वलीचा है राजसमंद में। राजसमंद के इस गांव में हल्दी घाटी युद्ध के दौरान महाराणा प्रताप के घोड़े चेतक की मृत्यु हुई थी। यहाँ आज भी एक चबूतरा बना हुआ है। तो ये वलीचा स्थान कहाँ पे है? राजसमंद में है। नेक्स्ट है कि हल्दी घाटी किस जिले में स्थित है? तो हल्दी घाटी स्थित है राजसमंद में। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि राजसमंद स्थित किस स्थान पर टेरिकोटा पद्धति से लोक देवी देवताओं की मूर्तियां बनाई जाती है? तो वह है मोलेला। नेक्स्ट है कि राजस्थान की थर्मोपोली किसे कहा जाता है? तो राजस्थान की थर्मोपोली कहते हैं हल्दी घाटी को। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि महाराणा प्रताप से संधि हेतु अकबर ने किस कछवाहा शासक को भेजा था? तो वो थे राजा मानसिंह। राजसमंद स्थित किस स्थान से हड़प्पा से भी पुरानी सभ्यता के अवशेष मिले हैं? तो वह है गिलुंड। नेक्स्ट है कि हरिराय जी की बैठक किस जिले में स्थित है? तो हरिराय जी की बैठक स्थित है राजसमंद में। नेक्स्ट है कि कुंभलगढ़ दुर्ग को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है? तो कुंभलगढ़ दुर्ग को हम कहते हैं कुमलेर, कुमपुर, मछेंद्रपुर एवं मोहर और कमल मीर। नेक्स्ट है कि किस दुर्ग की सुदृढ़ प्राचीर को भारत की महान दीवार की संज्ञा दी जाती है? तो वो है कुंभलगढ़ दुर्ग। नेक्स्ट है कि जरगा पर्वत श्रृंखला में जिस स्थित मत्स्य मत्स्येंद्रनाथ की तपोभूमि के रूप में प्रसिद्ध स्थल मचिनंद किस जिले में स्थित है? तो वो स्थित है राजसमंद में। अब हम पढ़ेंगे जिला चित्तौड़गढ़ से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को। नेक्स्ट है कि संत रैदास की छतरी किस किले में स्थित है? तो संत रैदास की छतरी स्थित है चित्तौड़गढ़ दुर्ग में। नेक्स्ट है कि राजस्थान में पल्स पोलियो अभियान की शुरुआत सर्वप्रथम किस जिले से की गई थी? तो राजस्थान में पल्स पोलियो जो अभियान है उसकी शुरुआत की गई थी चित्तौड़गढ़ से। नेक्स्ट है कि चंबल नदी चित्तौड़गढ़ जिले के किस स्थान से राजस्थान में प्रवेश करती है? तो वो करती है चौरासी गढ़ से। नेक्स्ट है कि नगरी स्थल जिसका प्राचीन नाम मध्यमिका था किस जिले में स्थित है? तो वह है चित्तौड़गढ़ में। इसके पश्चिम में बेड़च नदी बहती है। नेक्स्ट है कि वह स्थान जिसे मेवाड़ का हरिद्वार कहा जाता है तो वह है मातर कुंडिया। ये बहुत बार पूछा हुआ क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। मेवाड़ का हरिद्वार किसे कहते हैं? तो मातर कुंडिया को कहते हैं। यहाँ लगभग भी पच्चीस तीस मंदिर हैं जिनमें मंगलेश्वर महादेव का मंदिर सर्वप्रमुख है। नेक्स्ट है कि नारियल के खोल की चूड़ियाँ बनाने की शिल्प कला हेतु चित्तौड़गढ़ का कौन सा स्थल प्रसिद्ध है? तो वह है कपासन। नेक्स्ट है कि असावरा माता का मंदिर कहाँ स्थित है? तो असावरा माता का मंदिर स्थित है भदेसर में। यहाँ लकवा के मरीजों को उपचार के लिए दूर दूर से लाया जाता है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि सांवरिया माता का मंदिर चित्तौड़गढ़ के किस स्थान पर स्थित है? तो वह है मंडपिया में। यह सांवरिया सेठ अथवा सांवलिया सेठ का मंदिर भी कहलाता है। काले पत्थर की श्री कृष्ण मूर्ति मंदिर की मुख्य गर्भगृह में स्थापित है। तो ये आपको याद रखना है कि सांवरिया माता का मंदिर पूछा हुआ क्वेश्चन है, कौन से स्थान पे है चित्तौड़गढ़ के? तो मंडपिया में। नेक्स्ट है कि संगेश्वरा स्थल कहाँ स्थित है? तो संगेश्वरा स्थित है चित्तौड़गढ़ में। यह बेड़च की सहायक नदी बांकली के तट पर स्थित है। यहाँ समेलिया महादेव का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है कि राजस्थान का प्रथम चीनी mill the Mewar sugar mill की स्थापना कहाँ की गई थी? तो भोपाल सागर में की गई थी, ये भी पूछा हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट है कि कठपुतलियों अथवा खिलौनों के निर्माण हेतु चित्तौड़गढ़ का प्रसिद्ध स्थल है, ये भी पूछा हुआ है, तो है बस्सी। चंदेरिया में किस देश के सहयोग से एशिया का सबसे बड़ा जिंक स्मेल्टर संयंत्र स्थापित किया गया है? तो वह है ब्रिटेन के सहयोग से। नेक्स्ट है कि मूर्तिकला का विश्व कोश कहलाता है, तो मूर्तिकला का विश्व कोश कहलाता है विजय स्तंभ है, इंपॉर्टेंट है, पूछा हुआ क्वेश्चन है।
नेक्स्ट है कि राजस्थान की अणुनगरी के नाम से प्रसिद्ध है तो वो है रावत बाटा। नेक्स्ट है कि अकोला स्थान किस जिले में स्थित है? तो अकोला है चित्तौड़गढ़ में। नेक्स्ट है कि विजय स्तंभ का निर्माण महाराणा कुंभा के द्वारा किस शासक पर जीत के उपलक्ष्य में करवाया गया था? तो वो है मोहम्मद खिलजी। नेक्स्ट अपना जिला आता है प्रतापगढ़। तो हम देखते हैं प्रतापगढ़ से अपने महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को। तो पहला है कि किसे राज्य किसे राज्य का तैतीसवां जिला बनाया गया है? तो वो है प्रतापगढ़। किसने तहसीलों को मिलाकर प्रतापगढ़ को नए जिले का स्वरूप दिया है? तो अब इसमें देखते हैं हम। तो पाँच जिलों को मिला के प्रतापगढ़ बनाया गया है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सी तहसील प्रतापगढ़ में शामिल नहीं है? छोटी छोटी सादड़ी, पीपल खूट, बड़ी सादड़ी और धरियावाद। तो इसमें बड़ी सादड़ी नहीं है और बाकी इन तीनों को मिला के छोटी सादड़ी, पीपल खूट और धरियावाद, इन तीनों को आपको नाम भी याद रखना है क्योंकि तहसीलें कौन सी शामिल है, तहसीलों को मिला के प्रतापगढ़ को बनाया गया है तो तहसीलों का नाम आपको याद रखना है। छोटी सादड़ी, पीपल खूट और धरियावाद किसको तहसील है प्रतापगढ़ में शामिल है, इसमें बड़ी सादड़ी नहीं है। नेक्स्ट है कि प्रतापगढ़ के नए जिले के रूप में गठित होने से पूर्व धरियावाद किस जिले की तहसील थी? तो थी उदयपुर की। जाखम नदी का उद्गम प्रतापगढ़ जिले के किस स्थल से होता है? तो छोटी सादड़ी से होता है। जाखम बांध परियोजना का शुभारंभ शुभारंभ उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में प्रतापगढ़ के निकट किस गांव में जाखम नदी पर जाखम बांध का निर्माण करके किया गया था? तो वो था अनूपपुरा। जाखम बांध ऊंचाई की दृष्टि से राजस्थान का सबसे ऊंचा बांध है जिसकी ऊंचाई है इक्यासी मीटर। नेक्स्ट है कि राजस्थान में थेवा कला हेतु कौन सा जिला प्रसिद्ध है? तो वो है प्रतापगढ़। थेवा कला के जनक जनक प्रतापगढ़ निवासी नाथूजी सोनी माने जाते हैं। इस कला में शीशे पर सोना मढ़कर सुंदर कलाकृतियाँ तैयार की जाती हैं। इन पर फूल, पत्ती, मोर, सुगी इत्यादि का अंकन किया जाता है। प्रतापगढ़ के प्रतापगढ़ के राज सोनी परिवार के प्रयासों से पिछले चार सौ वर्षों से थेवा कला को खूब बढ़ावा मिला है। इस कला के क्षेत्र में प्रतापगढ़ के पांच शिल्पकार राष्ट्रपति पुरस्कार प्राप्त कर चुके हैं। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि नाथूजी सोनी क्या माने जाते हैं, थेवा कला के जनक माने जाते हैं। ये पूछा हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट है कि राज्य की दूसरी पवन ऊर्जा परियोजना 6 मार्च 2001 को देवगढ़ में स्थापित की गई है। देवगढ़ स्थान किस जिले में स्थित है? तो देवगढ़ है प्रतापगढ़ में। प्रतापगढ़ का प्राचीन नाम था तो कांठल था। प्रतापगढ़ में बांसवाड़ा के मध्य का भाग कहलाता है छप्पन का मैदान।
नेक्स्ट है कि प्रतापगढ़ जिले की अरनोद तहसील में प्रतिवर्ष वैशाख पूर्णिमा को आयोजित होने वाला आदिवासियों का प्रमुख मेला है तो वो है गौतमेश्वर का मेला। चित्तल की मातृभूमि के रूप में किस अभ्यारण्य को जाना जाता है? तो वो है सीता माता अभ्यारण्य। इंपॉर्टेंट है, पूछा हुआ क्वेश्चन है। सीता माता अभ्यारण्य मुख्य रूप से धरियावाद तहसील प्रतापगढ़ एवं बड़ी सादड़ी चित्तौड़गढ़ में स्थित है। 2 जनवरी उन्नीस सौ निवासी को इस अभ्यारण्य की स्थापना की गई थी और यह स्थान करमोई करम मोचनी नदी का उद्गम स्थल है। यह राजस्थान का एकमात्र सागवान के वनों का अभ्यारण्य है। जाखम, सीता माता, टांकिया, बुद्धों एवं नालेश्वर इस अभ्यारण्य से होकर बहने वाली नदियां हैं। तो ये आपको याद रखना, नदियों के नाम जाखम, सीता माता, टांकिया, बुद्धों एवं नालेश्वर। लवकुश अभ्यारण्य में स्थित दो सदाबहार जल स्रोतों को लवकुश के नाम से भी जाना जाता है। तो ये लवकुश के बारे में भी पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो आपको याद रखना ये अभ्यारण्य के अंदर है और ये क्या है, जल स्रोत है, उनके नाम है लव और कुश। नेक्स्ट है कि काकाजी की दरगाह जिसे कांठल का ताजमहल के नाम से जाना जाता है कहाँ स्थित है? तो वो है प्रतापगढ़ में। नेक्स्ट अपना आता है कि श्री बातोर यानी शांतिनाथ तीर्थ स्थल का संबंध किस स्थल से है? तो वो है प्रतापगढ़ से। प्रतापगढ़ की स्थापना प्रताप सिंह द्वारा कब की गई थी? तो सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में की गई थी। नेक्स्ट है कि किस तिथि को नौ रियासतों के एकीकरण से बने पूर्व राजस्थान संघ में प्रतापगढ़ को शामिल किया गया है? तो वह है 25 मार्च 1948। नेक्स्ट है कि तरल हींग है तो विख्यात है, तो वह है प्रतापगढ़। दसवीं सदी का प्रतापगढ़ लेख किस लिपि में उत्कीर्ण है? तो वह है नागरी में। इस लेख में भरत भट्ट द्वितीय के शासनकाल का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट है कि प्रतापगढ़ में स्थित है, तो प्रतापगढ़ में छोटी मांझी साहिबा का किला है, पुराना बाण माता मंदिर है, पोरवाड़ समाज का मंदिर है, पोलीवालों का रामकृष्ण मंदिर है। तो उपयुक्त सभी इसके अंतर्गत आते हैं प्रतापगढ़ के। नेक्स्ट है कि किस शासक ने घोघरिया खेड़ा यानी डोडरिया का खेड़ा के स्थान पर प्रतापगढ़ नगर की स्थापना की है? तो वो है प्रताप सिंह ने। प्राचीन काल में प्रतापगढ़ राज्य का उत्तरी तथा उत्तरी पश्चिमी क्षेत्र का लगभग एक तिहाई भाग किस नाम से जाना जाता था? तो उसे कहते थे मगरा। नेक्स्ट है कि प्रतापगढ़ के जागीरदारों की श्रेणी थी, तो जागीरदारों की श्रेणी क्या थी? उमराव, नगारबंद, गैर ताजिमी और ताजिमी और उपयुक्त सभी। तो इसमें आएगा उपयुक्त सभी। देवगढ़ में स्थित तेज सागर तालाब किसने बनवाया था? तो देवगढ़ में स्थित जो तेज सागर तालाब है वो बनवाया था महारावत तेज सिंह ने।
नेक्स्ट है कि जहांगीर के किस सेनापति ने विद्रोह काल में देवलिया में शरण ली थी? तो वह है महावत खान ने। ये पूछा हुआ क्वेश्चन है, महावत खान ने शरण ली थी। महारावत हरि सिंह ने देवगढ़ में किस मंदिर का निर्माण करवाया था? तो उन्होंने करवाया था गोवर्धन नाथ जी का मंदिर का। प्रतापगढ़ के चारों ओर कोट का निर्माण किस शासक ने करवाया था? तो चारों ओर कोट का निर्माण करवाया था सालिम सिंह ने। महारावत सालिम सिंह ने प्रतापगढ़ के चारों तरफ कोट बनवाया, जिसमें सूरजपोल, भाटूपुरा दरवाजा, बारी दरवाजा, देवलिया दरवाजा, धर्मोत्तर दरवाजा तथा नया दरवाजा नामक छह दरवाजे बनवाए थे महारावत सालिम सिंह ने। नेक्स्ट है कि दीपनाथ महादेव का मंदिर स्थित है तो वो प्रतापगढ़ में है। प्रतापगढ़ स्थित जानागढ़ किले का निर्माण किसने करवाया था? तो जान आलम ने करवाया था। घोटासरी शिलालेख स्थित है तो वो है प्रतापगढ़ में स्थित। नेक्स्ट अपना है कि निनौर गांव जहां दिगंबर जैन मंदिर स्थित है किस जिले में स्थित है? तो वो प्रतापगढ़ में स्थित है। नेक्स्ट है कि सेवना गांव स्थित है तो सेवना गांव स्थित है प्रतापगढ़ में। यह शिव नगरी नामक राज्य की राजधानी के रूप में प्रसिद्ध था। नेक्स्ट है कि देवलिया के किस शासक ने खानवा के युद्ध में महाराणा सांगा का साथ दिया था? तो वो थे बाघ सिंह। पंद्रह सौ चौंतीस ईस्वी में गुजरात के शासक बहादुर शाह के आक्रमण के विरुद्ध राजमाता कर्मावती द्वारा सहायता मांगने पर महारावत बाघ सिंह ने चित्तौड़गढ़ की रक्षा लड़ते हुए अपने प्राणों का बलिदान किया था। नेक्स्ट है कि प्रतापगढ़ के किस शासक ने नीमच जाकर ड्यूक ऑफ कन्नौट से मुलाकात की थी? यह भी पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो उदय सिंह से, उदय सिंह ने की थी। नेक्स्ट है कि किस शासक ने महारानी विक्टोरिया की स्वर्ण जयंती पर प्रतापगढ़ में पुल बनवाया था? तो वो थे उदय सिंह। नेक्स्ट है कि किस प्रतापगढ़ शासक को 1911 के दिल्ली दरबार के के सी आई ई का खिताब दिया गया था? तो वो थे रघुनाथ सिंह। निम्न में से कौन सी नदी प्रतापगढ़ में स्थित है? तो उपयोग सारी है इसमें शिव एवं एरा, करमोई एवं जाखम और रेतम। ये प्रतापगढ़ से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे। Okay, thank you for watching my video.